हेलो डियर स्टूडेंट, देखिए बेटा आज हम शुरू करने जा रहे हैं class 10th का चैप्टर नंबर टू पॉलिनोमियल। ठीक है, देखिए चैप्टर वन मैंने आपका कंप्लीट करवा दिया है। चैप्टर वन आपका रियल नंबर्स, उसके मैंने जितनी भी कंप्लीट थ्योरी थी प्लस उसमें जो भी फॉर्मुलेज थे, कॉन्सेप्ट थे, क्वेश्चंस भी मैंने कवर करा दिए। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर टू पॉलिनोमियल। तो चैप्टर नंबर टू जो पॉलिनोमियल है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इसको पढ़ेंगे बहुत ही बेसिक से। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम जानते हैं कि पॉलिनोमियल क्या होता है बेटा। ठीक है ना, what is polynomial. तो देखिए पॉलिनोमियल क्या होता है बेटा कि पॉलिनोमियल एक क्या है बेटा, पॉलिनोमियल एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है जिसमें आपको वेरिएबल और प्लस कांस्टेंट को क्या करना होता है बेटा, लिखना होता है। ठीक है ना, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि what is polynomial, कि an algebraic expression of the form. तो किस फॉर्म का होना चाहिए पॉलिनोमियल? देखिए इसका जो जनरल फॉर्म होता है बेटा वो हमारे पास होता है यहाँ पर, देखो बहुत ध्यान से समझना, वो आपके पास होता है ए नॉट, देखिए वो आपके पास हो जाएगा यहाँ से ए नॉट या ए जीरो भी इसको आप कहते हैं। ठीक है, और ये आपका हो जाएगा A one x plus A two x square plus A three x cube plus, आप ऐसे लिखते चले जाओ A four x to the power four और प्लस इस तरीके से जब आप चलेंगे तो आप पाएंगे तो ये हो जाएगा बेटा A n x to the power n, ये। ठीक है, तो देखिए एक कोई भी ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें आपने क्या किया कि वेरिएबल और कांस्टेंट को, ठीक है ना, प्लस माइनस या आप कह सकते हो उनको ऐड करके या सेपरेट करके लिख दिया आपने या मल्टीप्लाई में लिख दिया, तो ऐसा जो एक्सप्रेशन होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, पॉलिनोमियल कहते हैं। ठीक है, तो यही होता है हमारा क्या, इसको बेसिकली हम लोग किस नाम जानते हैं कि ये हमारा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है। क्या होता है बेटा, ये एक ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है। ठीक है, एल्जेब्रिक मतलब क्या हो गया, देखिए एल्जेब्रिक का बेसिकली मीनिंग यही होता है कि एल्जेब्रिक का जब जब भी बात होती है तो उसमें जो है हमारे पास वेरिएबल और कांस्टेंट इंक्लूड हो जाते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे वेरिएबल प्लस कांस्टेंट क्या होते हैं उसमें इंक्लूड होते हैं। अब देखो बेटा जो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो क्या, पहला देखो जरा ध्यान से समझना, क्या आप एक चीज देखो बेटा कि जो a और जो x लिखा हुआ है, तो आपने देखा कि ए जीरो फिर A one A two A x, देखिए तो देखिए जब ए वन है तो x की पावर भी क्या है यहाँ पर वन है। ठीक है, फिर जैसे ए टू है तो x की पावर क्या है टू है, ए थ्री x की पावर क्या है थ्री है। तो आपने ये देखा कि ये जो पावर्स है हमारे पास है, जिनको आप डिग्री भी कहते हो, ठीक है ना, डिग्री जो है ये, तो जो पॉलिनोमियल होता है बेटा, ठीक है ना, इसमें जो डिग्री होती है आपकी ये क्या होती है बेटा, ये एक होल नंबर होती है। क्या होती है, होल नंबर होती है। ठीक है, होल नंबर होती है, मतलब ये कि डिग्री आपकी नेगेटिव या फ्रैक्शन नंबर में नहीं हो सकती। डिग्री की स्टार्टिंग कहां से होगी, zero one two three and so on. क्योंकि देखो अगर आप इस ए जीरो को ध्यान से देखो, ए जीरो जो ये लिखा हुआ है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी x लिखा हुआ है, बस x की वैल्यू क्या लिखी गई जीरो। आपको पता है कि अगर x की वैल्यू, x की पावर क्या हो रही है बेटा जीरो हो रही है, तो वैल्यू क्या हो जाएगी उसकी वन हो जाएगी। ठीक है, ये चीज। तो देखिए किसी भी पॉलिनोमियल में जो एक्सप्रेशन लिखा होता है उसमें जो वेरिएबल होता है, वेरिएबल x भी हो सकता है, y भी हो सकता है, z भी, कुछ भी हो सकता है वेरिएबल। तो जो वेरिएबल होगा बेटा उसकी जो जो डिग्री होगी वो क्या होगी, वो हमेशा होल नंबर होगी। ठीक है, ये चीज।
अब आप देखिएगा बहुत ध्यान से यहाँ पे समझेंगे इस चीज़ को। देखो तो ये तो मैंने एक्सप्रेशन यहाँ पे ऐसे लिख दिया, तो जो यहाँ पर जो a है आपके पास कि ए जीरो ए वन, ठीक है, ए टू, देखो A one A two A three, ये जो बेसिकली आपके जो नंबर चलते चले जा रहे हैं, इन नंबर्स को आप रियल नंबर बोल सकते हो कि ये कोई भी रियल नंबर हो सकते हैं, ठीक है, कोई भी रियल नंबर हो सकते हैं, ठीक है। और x क्या है यहाँ पर, x जो है ये हमारा वेरिएबल है, ठीक है, x क्या है यहाँ पर, ये आपका वेरिएबल है, ठीक है, ये चीज क्लियर है भाई, ठीक है। तो देखिए बेसिकली पॉलिनॉमियल क्या हुआ, फिर से मैं रिपीट करता हूं एक बार कि ये बेटा क्या है, ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है जो कि आपका जनरल फॉर्म ये होती है हमारे पास, ठीक है। इसमें a जो है ये आपके क्या होते हैं, कोई भी रियल नंबर हो सकते हैं, ठीक है। और जो x होगा वो क्या होता है, वेरिएबल होता है। और इसकी जो डिग्री होगी बेटा वो हमेशा होल नंबर होगी, जीरो वन टू थ्री, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो जब भी आपको ऐसे फॉर्म में कुछ भी मिल जाएगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हम लोग कहेंगे पॉलिनॉमियल कहेंगे, ठीक है। अच्छा थोड़ा सा और जान लेते हैं इसके बारे में कि देखिए पॉलिनॉमियल के कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं तो थोड़ा यहाँ पे हमें क्लियर होगा, ठीक है ना, कि कैसे हम लोग इसको समझेंगे। देखिए एग्जाम्पल की बात करते हैं, जैसे सपोज मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया टू एक्स, तो क्या ये टू एक्स एक पॉलिनॉमियल है? बिल्कुल है बेटा टू एक्स। क्यों? क्योंकि देखिए टू एक्स की पावर यहाँ पर क्या है, और देखिए ये इसकी पावर कैसी है, एक होल नंबर है, तो मैं कह सकता हूँ टू एक्स हो गया, तो ये इसकी जो डिग्री हो जाएगी बेटा हमारे पास वो क्या हो जाएगी, आपकी डिग्री इसकी क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। ये एक पॉलिनॉमियल है, ठीक। अच्छा अब सपोज मान लो मैंने ऐसे लिख दिया कहीं पे क्या कि रूट एक्स प्लस वन, क्या ये पॉलिनॉमियल है? नहीं बेटा ये पॉलिनॉमियल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसको आप ऐसे लिख सकते हो x to the power one by two plus one. और अभी मैंने क्या बताया था, अभी मैंने बताया था कि जो x होगा बेटा इसकी जो पावर होगी, ये पावर होगी, ये क्या होगी, ये एक होल नंबर होगी, होगी कि नहीं होगी, ये एक होल नंबर होगी। तो आपको पता है कि होल नंबर होगी तो देखिए वन बाई टू तो होल नंबर है नहीं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि आप कह सकते हैं कि ये पॉलिनॉमियल नहीं होगा, ठीक है, ये पॉलिनॉमियल नहीं होगा, ठीक। अच्छा देखो एक एग्जाम्पल और भी लेते हैं बेटा। देखिए जैसे सपोज मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिख दिया x to the power minus two x square plus x square, x की power four plus x square. अब चेक करना है क्या ये पॉलिनॉमियल है। देखिए कैसे चेक करेंगे, मैंने ऐसे लिख दिया बेटा ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर, देखिए माइनस की पावर या एक्स की पावर माइनस टू है, उसको पहले पॉजिटिव में कन्वर्ट करते हैं। ये क्या हो जाएगा x to the power four और ये हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब आप इसको डिवाइड करो बेटा, देखो मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा x to the power four और ये हो जाएगा बेटा एक्स स्क्वायर और plus x square upon x square, तो ये वैल्यू कैंसिल हो रही। अब देखो बेटा <clears throat> to power है, एक पावर कम हो जाएगी यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा x की पावर टू प्लस वन। अब देखो वही आ गया x की पावर टू प्लस वन, तो देखो इसकी जो डिग्री है बेटा वो क्या होल नंबर है, होल नंबर है कि नहीं, इसका मतलब क्या होगा ये एक पॉलिनॉमियल है, ठीक है, ये चीज क्लियर है भाई। ठीक, देखिए डिग्री आप क्लास नाइन्थ पढ़ के आए थे। डिग्री मतलब क्या होता है कि देखिए कोई भी आपके पास एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, कोई भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जो लिखा हुआ है उसमें जो वेरिएबल है बेटा, ठीक है ना, उसमें जो आपका वेरिएबल होता है तो इसकी जो हाईएस्ट पावर होती है, वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर होती है उसे ही आप लोग क्या कह देते हैं, उसे ही डिग्री कहते हैं। ठीक है, ये चीज। तो जो भी वेरिएबल हो उसकी जो हाईएस्ट पावर होगी वो क्या होती है, डिग्री होती है। तो देखिए यहाँ x की पावर टू है तो यहाँ पे डिग्री क्या हो जाएगी आपके पास टू। तो ये आप क्लास एट नाइन से पढ़ते हुए चले आ रहे हैं। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है, देखिए अभी आपने ये जान लिया कि पॉलिनॉमियल क्या होता है। अब हम लोग जानते हैं कि टाइप्स ऑफ पॉलिनॉमियल, पॉलिनॉमियल कितने टाइप्स के होते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पे डिवाइड करें पॉलिनॉमियल को तो पॉलिनॉमियल आपका दो पार्ट में डिवाइड होता है। फर्स्ट जो आपका होता है वो होता है आपका बेटा टर्म बेसिस पे, ठीक है ना, कि टर्म के बेसिस पर पॉलिनॉमियल कितने टाइप्स का होता है। और सेकंड हमारे पास होता है डिग्री के बेसिस पे, कि डिग्री के बेसिस पे पॉलिनॉमियल कितने टाइप में आपका डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, डिग्री के बेसिस पे। देखो तो टर्म बेस और डिग्री बेस, ये चीज। ठीक है, अब बहुत ध्यान से समझना बेटा। देखो अगर मैं बात करता हूं फर्स्ट आपके पास है कि टर्म के बेसिस पे हमारे पास कितने पॉलिनॉमियल होते हैं आपके पास। देखो टर्म के बेसिस पे आप बात करोगे तो सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा यहां पर कांस्टेंट पॉलिनॉमियल। क्या आ जाएगा बेटा, कांस्टेंट पॉलिनॉमियल। देखो कांस्टेंट पॉलिनॉमियल की अगर हम बात करते हैं, देखो तो कांस्टेंट पॉलिनॉमियल क्या होता है, देखिए ऐसा पॉलिनॉमियल जिसमें एक सिंगल टर्म हो और वो कांस्टेंट हो। ठीक है, ऐसा पॉलिनॉमियल जिसमें एक सिंगल टर्म हो और वो कांस्टेंट हो। ठीक है, कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने लिख दिया टू, या मैंने लिख दिया थ्री, या फोर लिख दिया, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, कुछ भी आप लिख सकते हो। ठीक है, माइनस फोर्टीन माइनस सिक्सटीन कुछ भी लिख सकते हैं आप यहाँ पर, माइनस टेन। ठीक है, तो अभी देखिए अगर जनरली आप इसको देखोगे तो बहुत से बच्चे बोलेंगे कि ये पॉलिनॉमियल नहीं है। बेटा नहीं, ऐसा नहीं, ये पॉलिनॉमियल है, बट कैसा पॉलिनॉमियल है, कांस्टेंट पॉलिनॉमियल। क्यों है? क्योंकि देखो बेटा अगर आप चाहो तो टेन को ऐसे भी लिख सकते हो, minus ten into x to the power zero. आपको पता है कि x की पावर जीरो वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो आपने देखा कि देखिए यहाँ पे x की जो पावर है वो एक होल नंबर है बेटा, ऐसे सभी में लिख सकते हो, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो। तो x की पावर क्या हो गई, जीरो हो गई। तो जब x की पावर जीरो हो गई तो देखिए यहाँ पे मैं कह सकता हूं कि इसकी जो डिग्री हो जाएगी बेटा वो क्या हो जाएगी आपकी, जीरो हो जाएगी। डिग्री क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और जब डिग्री जीरो हो गई, ठीक है ना, तो देखिए ये फॉलो कर रहा है किसको, जनरल फॉर्म को पॉलिनॉमियल के। ठीक है, जो a हमारा वो क्या है, एक रियल नंबर है, और जो x की पावर है वो क्या है, होल नंबर है। इसका मतलब ये कांस्टेंट पॉलिनॉमियल कहलाएगा। ठीक है, तो आपको याद क्या रखना है कि जो कांस्टेंट पॉलिनॉमियल होता है बेटा उसकी जो डिग्री होती है वो क्या होती है, जीरो होती है। ये इंपॉर्टेंट बात है, ये आप याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं सेकंड टाइप क्या हमारे पास है।
देखो कांस्टेंट के बाद हमारे पास सेकंड टाइप में आता है हमारे पास जीरो पॉलिनोमियल, ठीक है, कि जीरो पॉलिनोमियल क्या होता है बहुत ध्यान से समझेंगे। अगर मैं बात करता हूं जीरो polynomials की, देखिए जीरो पॉलिनोमियल क्या होता है बेटा, देखो एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें एक सिंगल टर्म हो और वो क्या हो हमारा, वो बेटा वो हमारा जीरो, यानी एक जब भी कोई पॉलिनोमियल एक सिंगल टर्म कंसिस्ट करता है और वो क्या होता है आपका, वो आपका जीरो होता है, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं, जीरो पॉलिनोमियल कहते हैं, ठीक है, ये चीज। अब ध्यान क्या रखना है बेटा, ध्यान ये रखना है कि जो जीरो पॉलिनोमियल होता है इसकी जो डिग्री होती है, ठीक है, कई बार एग्जाम में पूछी गई कि जो जीरो पॉलिनोमियल है इसकी डिग्री क्या होगी, तो आप याद रखेंगे इसकी जो डिग्री होती है वो होती है not defined, ठीक है, मतलब जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री को आप डिफाइंड नहीं कर सकते हो, ठीक है, ये चीज बहुत ध्यान रखें। देखिए दोनों एग्जाम में पूछेगा कि कांस्टेंट पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होती है, तो जीरो होती है, ठीक है, और जीरो पॉलिनोमियल डिग्री क्या हो जाएगी बेटा, not defined हो जाएगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट की ओर। देखिए अब आते हैं थर्ड टाइप की तरफ। देखो थर्ड टाइप क्या होगा हमारे पास, थर्ड हमारे पास आ जाएगा बेटा यहां पर, एक सेकेंड, टर्म के बेसिस पे आपने यहाँ देख लिया था, अच्छा सॉरी सॉरी ये टर्म के बेसिस पे नहीं, ये डिग्री के बेसिस पे मैंने यहाँ पे लिखना चाहिए था, एक सेकेंड एक सेकेंड, डिग्री के बेसिस वाला मैंने बता दिया है, हम्म एक सेकेंड, यहाँ पे डिग्री के बेस कर लेना, डिग्री डिग्री हेडिंग लिख दी यहाँ पे मैंने, ये डिग्री के बेसिस पे है, ठीक है, हाँ डिग्री के बेसिस वाले हैं बेटा ये, ठीक है, ये चीज। अब देखो तो ये आपका कांस्टेंट हो गया, जीरो हो गया। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे थर्ड। थर्ड हमारे पास होता है लीनियर, ठीक है, थर्ड हमारे पास क्या होता है, लीनियर होता है। देखो थर्ड हमारे पास है लीनियर, ठीक है। अब देखो अगर बात करते हैं लीनियर की, ठीक है, तो लीनियर क्या होता है बेटा, देखो लीनियर हमारे पास एक ऐसा पॉलिनोमियल जो कि जिसका जनरल एक्सप्रेशन क्या होता है, ए एक्स प्लस बी, क्या होता है, ए एक्स प्लस बी, और आपको पता है ए की वैल्यू कभी जीरो नहीं हो सकती, ठीक है, ए की वैल्यू जीरो नहीं होगी। तो आपने देखा ये एक लीनियर पॉलिनोमियल है, ठीक है ना, मतलब x की पावर यहां पर क्या हो रही है, वन, तो इसका मतलब ये हो गया इसकी जो डिग्री होगी वो क्या हो जाएगी, वो वन हो जाएगी, ठीक है, ये चीज। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, लीनियर कहते हैं। लीनियर जो होता है बेटा, अगर आप इसका ग्राफ देखोगे, लीनियर का जो ग्राफ देखोगे तो जो लीनियर का ग्राफ होता है वो एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता है, ठीक है, वो एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता है। देखिए स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये है, अगर आप किसी भी लीनियर इक्वेशन का ग्राफ रिप्रेजेंट करेंगे तो ये हो जाएगा x y minus x minus y, ठीक है, ये, और आप कोई भी ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो किसी भी टाइप में, जैसे सपोज यूं इस तरीके से भी ड्रॉ हो सकता है ये आपका, ठीक है, स्ट्रेट लाइन है, ठीक है ये, तो इसको मैं लिख सकता हूं कि ये ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में एक लाइन ड्रॉ कर रही है, ठीक है, ये चीज क्लियर है बेटा। तो ये आपका हो जाएगा लीनियर। नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, लीनियर के बाद जो फोर्थ नंबर हमारे पास है वो है हमारे पास Qudratic polynomials, ठीक है, Qudratic polynomials. तो देखिए Qudratic polynomials क्या होता है बेटा, देखिए एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री कितनी होनी चाहिए, टू होनी चाहिए, यानी x square plus x square plus b x plus c के फॉर्म में, इसे हम लोग क्या कहते हैं, Qudratic polynomials कहते हैं, ठीक है। ये चीज कंडीशन अभी भी वही है बेटा कि a is not equal to zero, ठीक है। अब देखो जरा हाईएस्ट पावर क्या है इसकी, टू, तो डिग्री कितनी हो जाएगी बेटा, इसकी पावर कितनी हो जाएगी, डिग्री कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी, ठीक है, ये चीज। अब जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है इसका जो ग्राफिकल अगर आप रिप्रेजेंटेशन करोगे तो इसका जो ग्राफ होगा वो कैसा दिखाई देगा। देखो बहुत ध्यान से समझना, इसका जो ग्राफ होता है बेटा ये आपका पैराबोला शेप का ग्राफ होता है, ठीक है, ये चीज पैराबोला शेप का ग्राफ होता है, ठीक है। पैराबोला शेप अगर आप बनाना चाहें तो कुछ ऐसे बनेगा इस टाइप में, ठीक है। ये आपकी एक्स एक्सिस हो गई, वाई निगेटिव एक्स और ये निगेटिव वाई, ठीक है। तो पैराबोला शेप बेटा कुछ यूं इस तरीके से बनता है, ये इस टाइप में कुछ ऐसा बनता है, ठीक है। ये अब ध्यान क्या देना बेटा, यहाँ पे देखो, अब देखा कि पैराबोला क्या हो रहा है, ये ऊपर की तरफ बन रहा है, अपवर्ड की तरफ, ठीक है। तो इसीलिए इस पैराबोला को हम लोग कहते हैं अपवर्ड पैराबोला। क्या कहते हैं इसको, अपवर्ड पैराबोला, ठीक है, ये चीज अपवर्ड पैराबोला कहते हैं, ठीक है। अच्छा अब देखो जरा, अब इस केस में आपको याद रखना है कि जब a x square plus b x plus c के फॉर्म में होगा तो अगर अपवर्ड पैराबोला बन रहा है इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, a की वैल्यू जीरो से बड़ी हो जाएगी, यानी a is greater than zero हो जाएगा, ठीक। ये तो आपका केस फर्स्ट हो गया क्वाड्रेटिक में, ये आपका केस फर्स्ट हो गया, ठीक है। केस टू की अगर बात करते हैं, केस टू की, तो बहुत ध्यान से समझना। केस टू में क्या होगा बेटा, देखो केस टू में जो पैराबोला होगा ना आपका वो डाउनवर्ड हो जाएगा, मतलब जो ओपन फेस है वो नीचे की तरफ हो जाएगा, डाउन हो जाएगा यूं इस तरीके से, जो ओपन फेस है वो डाउन आ जाएगा। तो इस केस में आप कह सकते हो जो ए होगा वो जीरो से छोटा होगा, यानी a is less than zero हो जाएगा, ठीक है। तो इस वाले जो पैराबोला होता है इस पैराबोला को हम लोग कहते हैं क्या, इसको हम लोग कहते हैं डाउनवर्ड पैराबोला, इसको हम लोग कहते हैं डाउनवर्ड पैराबोला, ठीक है। देखो ठीक है, तो ये डाउनवर्ड हो जाता है। कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि अगर ए की वैल्यू जीरो से बड़ी तो कैसा इक्वेशन का जो ग्राफ होगा वो कैसा पैराबोला होगा, तो अपवर्ड लिखेंगे और उसको डाउनवर्ड लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्या, क्वाड्रेटिक का ग्राफ हो गया, ठीक। चलिए नेक्स्ट पे देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है बेटा क्यूबिक।
ठीक है। क्यूबिक की अगर बात करते हैं, क्यूबिक कैसा दिखता है, देखो क्यूबिक की अगर बात करोगे तो देखिए इसका जो जनरल फॉर्म होता है वो होता है x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero के फॉर्म में होता है, ठीक है, ये चीज। तो क्यूबिक है तो मैक्सिमम इसकी जो डिग्री होगी वो क्या होगी, थ्री होगी। तो अगर हम क्यूबिक की बात करें तो जनरल एक्सप्रेशन क्या होता है, a x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero, ठीक है। कंडीशन अभी भी वही है बेटा, क्या कि ए की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, ठीक है, ये चीज। अच्छा, तो आपने देखा कि हाईएस्ट पावर क्या है बेटा, थ्री है, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, ठीक है, डिग्री क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। अच्छा, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखें तो कैसा होगा, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन अगर देखें तो कैसा होगा, एक्स वाई और माइनस एक्स और ये क्या हो जाएगा, माइनस वाई, ठीक है। अब क्यूबिक है, इसका मतलब ये हुआ बेटा कि एक्स एक्सिस को ये कहीं किसी भी थ्री पॉइंट्स पर कुछ ऐसे कट करनी चाहिए, ठीक है। चेक करिए कितने पॉइंट बने, देखो ध्यान से, देखो फर्स्ट पॉइंट ये रहा आपका, सेकंड और थर्ड, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा आपको दिखाई पड़ेगा क्यूबिक का, ठीक है भाई, ये चीज तो क्यूबिक हो गया। लास्ट हमारे पास है बाई क्वाड्रेटिक, ठीक है, सिक्स नंबर आपके पास है बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो देखिएगा ध्यान से, अगर हम लोग देखें बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन की जो जनरल फॉर्म होता है हमारे पास, बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो जनरल फॉर्म होता है, ठीक है, तो वो क्या होता है बेटा, देखो जो बाई क्वाड्रेटिक होता है हमारे पास, ये होता है आपका a x to the power four plus b x cube plus c x square plus d x plus equal to zero के फॉर्म में होता है, ठीक है। ये क्या होता है, इसका बाई क्वाड्रेटिक फॉर्म होता है। अगर आप यहां देखोगे तो मैक्सिमम पावर क्या है बेटा, फोर, तो आप कह सकते हो कि इसकी जो डिग्री होगी वो क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी, ठीक है, ये चीज। अब इसका जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा तो ये आपको क्या करेगा बेटा कि ये एक्स एक्सिस पर जो है वो फोर प्लेस पे क्या करेगा, कट करेगा। तो ये हो गया एक्स माइनस एक्स और ये आपका y then minus Y, ठीक है। चलो देखो जरा, अब अगर इसको मुझे बनाना हो तो कहीं ना कहीं चार जगहों पे कट कराना पड़ेगा, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, एक दो तीन, थोड़ा सा इसको एक्सटेंड करते हैं, चलो इसको थोड़ा एक्सटेंड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आपकी यहां से ऐसे करेगा और इसको मिला लेते हैं, ठीक है, ये चीज। तो ये देखिए आप फोर पॉइंट पे क्या हो रहा है, कट हो रहा है, वन two three and four, ठीक है। तो ये फोर पॉइंट्स पे आपका कट हो जा रहा है बेटा। तो जब ऐसा कोई ग्राफ मिलेगा तो आप कह देंगे कि हाँ ये जो कर्व है ये कर्व किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा, ये रिप्रेजेंट कर रहा है आपका बाइक्वाड्रेटिक इक्वेशन को कर रहा है, ठीक है। तो दो यहां पर मिल गए और दो यहां मिल गए, कितने हो गए, चार हो गए, ठीक है, ये चीज। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट क्या है बेटा, देखो ध्यान से। तो आपके पास ये हो गया। अब हम लोग देखते हैं टर्म बेसिस पे देखते हैं एक बार, ठीक है, कि टर्म बेसिस पर क्या है। देखो तो डिग्री बेस तो आपका खत्म हो गया, अब टर्म बेस की बारी आई, ठीक है। तो टर्म बेस पे अगर आप देखोगे ध्यान से, टर्म के आधार पे, ठीक है, टर्म बेसिस, हालांकि टर्म बेसिस अब एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, बट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब पढ़ रहे हो तो कंप्लीट पढ़ लो। देखो टर्म बेसिस की अगर हम बात करें तो पहला आपके पास होता है क्या, मोनोनोमियल, ठीक है, मोनोनोमियल, ठीक। सेकंड आपके पास क्या होता है बेटा, सेकंड is binomial. Second क्या होता है, बाइनोमियल होता है, बाइनोमियल, ठीक। और थर्ड क्या होता है हमारे पास, ट्राइनोमियल। Third is trinomial. बहुत ध्यान से समझेंगे इन तीनों को। देखो वैसे तो आप पढ़ के आए हो, पता ही होगा। देखिए मोनोमियल मतलब क्या होता है कि जब कोई भी पॉलिनोमियल एक सिंगल टर्म यानी कि वन टर्म कंसिस्ट करता है, ओनली वन टर्म, ठीक है, एक सिंगल टर्म कंसिस्ट करता है तो आप कहते हो कि वो जो पॉलिनोमियल है वो कैसा है बेटा, वो मोनोमियल है। सिंगल टर्म का मतलब क्या हुआ, देखो जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने लिख दिया कहीं पे टू एक्स थ्री एक्स, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हो आप, आपने फोर वाई भी लिख सकते हो, सिक्स भी लिख सकते हो, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है, फोर सिक्स भी लिख सकते हो इस तरीके से। तो ये क्या हो, सिंगल टर्म। सिंगल टर्म मतलब क्या हो गया, मोनोनोमियल। बाइनोमियल मतलब क्या हुआ कि जब कोई भी पॉलिनोमियल टू टर्म कंसिस्ट करता है, ठीक है, दो टर्म कंसिस्ट करता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, बाइनोमियल कहते हैं। जैसे देखो बेटा, जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर क्या, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया टू एक्स प्लस वन, फिर मैंने यहाँ पे लिख दिया टू एक्स प्लस फोर, तो आप देख रहे हो कितने टर्म बेटा, दो टर्म है। देखो ध्यान रखना, टर्म जो होता है वो प्लस और माइनस पे डिसाइड होता है, मल्टीप्लाई डिवाइड से डिसाइड नहीं होता, ठीक है ना। ट्राइनोमियल देखते हैं, ट्राइनोमियल क्या हो जाएगा, ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें थ्री कंसिस्ट हो, थ्री टर्म कंसिस्ट करता है, ठीक है ना, तीन होंगे जिसमें। जैसे आपने लिख दिया two x plus two x square plus x plus two, quadratic equation लिख दिया आपने, ठीक है, two x square plus this, ऐसे भी लिख सकते थे, यहाँ पे टू एक्स क्यूब भी लगा सकते हो, two x square plus four भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सब क्या हो रहा है, तीन तीन टर्म कंसिस्ट कर रहे हैं, तो इसलिए क्या कहलाएंगे बेटा, ये कहलाएंगे आपके ट्राइनोमियल कहलाएंगे, ठीक है, ये चीज। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास। नेक्स्ट जो है बेटा वो हमारे पास है क्या हेडिंग है कि Zeros of polynomials, कि किसी भी पॉलिनोमियल के जीरोस कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, ये चीज आप देखो ध्यान से समझना इस चीज को। अगर हम लोग बात करते हैं Zeros of polynomials की, तो Zeros of polynomial कैसे निकालते हैं? देखो जीरोस का मतलब क्या होता है, जीरोस का मतलब होता है solution of the given equation, कि जो भी आपको पॉलिनोमियल दिया गया उसका सॉल्यूशन क्या होगा। देखो जैसे ऐसे समझना है यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे मैंने छोटा सा एग्जाम्पल लिया बेटा यहाँ पे, जैसे मैंने आपसे कहा कि टू एक्स प्लस वन, ठीक है, तो टू एक्स प्लस वन लिखा, मैंने कहा कि बेटा two x plus one equal to zero है बेटा, तो x की ऐसी कौन सी वैल्यू होगी जो मैं यहाँ पुट कर दूं और ये क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो जरा सॉल्व करते हैं इसको, देखो तो ये हो जाएगा टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, माइनस वन, और x equal to क्या आ जाएगा, माइनस वन बाई टू, यही तो आया। अब इस x की वैल्यू में को मैं यहाँ दोबारा से पुट करता हूँ तो देखता हूँ क्या ये जीरो हो रहा है, तो ये हो जाएगा माइनस का वन बाई टू और प्लस का वन, ये कैंसिल आउट हो गया, तो माइनस वन और प्लस वन ये कैंसिल आउट हो गया, तो ये क्या हो गया, जीरो हो गया। तो बेसिकली Zeros of polynomial की डेफिनेशन क्या हो सकती है कि solution of the given equation की जो भी आपको पॉलिनोमियल या इक्वेशन दी गई है उसमें x की ऐसी क्या वैल्यू रखें कि जो इक्वेशन की वैल्यू वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अगर इक्वेशन के लिए जीरो हो रही है, इसका मतलब क्या हो गया, x का जिस जिस वैल्यू पे जीरो हो रहा है तो वही उसका क्या कहलाएगा, सॉल्यूशन कहलाएगा, और सॉल्यूशन को हम लोग क्या कहते हैं, जीरोस कह देते हैं सॉल्यूशन को, ठीक है। ये चीज क्लियर है। अब देखो ध्यान से, तो ये तो ये कंडीशन किसकी हो गई, जीरोस की हो गई। अब ये जो मेथड आपने देखा अभी, तो ये तो हमारा जो मेथड है वो कैसा है बेटा, ये तो आपका विदाउट ग्राफ है, ठीक है ना। अगर हम इसे ग्राफ पे करना हो रिप्रेजेंट तो कैसे देखेंगे, देखिएगा ग्राफ वाला देखते हैं। पहले एक क्वेश्चन इसका और देख लो, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन और देख लो इसका। जैसे मैंने आपसे कहा कि एक्स स्क्वायर प्लस, सपोज मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि x, अरे भाई, कि एक्स स्क्वायर, इधर देखो, x square minus four equal to zero, इसको सॉल्व करना है, ठीक है, तो कर सकते हैं सॉल्व। देखिए क्या कि मैंने इसको लिखा एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा टू का स्क्वायर, फॉर्मूला आपको पता ही है, a plus b a minus b, apply कर दो, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो जब आप जीरो करोगे तो ये आ जाएगा माइनस टू और टू, यही तो आएगा माइनस टू और टू। तो आपने देखा कि x की दो वैल्यू मिली, क्या, माइनस टू और टू। क्यों मिली बेटा, क्योंकि आप देखो यहाँ पे जो x की जो हाईएस्ट पावर थी वो कितनी थी, टू, यानी डिग्री कितनी थी, टू। तो देखिए जितनी डिग्री यानी होंगे उतने ही क्या होंगे हमारे पास, सॉल्यूशन होंगे x के, ठीक है। हालांकि कुछ केसों में ये रूल फॉलो नहीं करेगा, अभी उस पर डिस्कस करेंगे उस चीज को। अब देखेंगे यहाँ पे अगर हम ग्राफिकल देखते हैं बेटा, ग्राफिकल मीनिंग देखते हैं इसकी, तो ग्राफिकल मीनिंग क्या होगी, देखो ध्यान से समझना। यहाँ लिखा भी है मेरे पास क्या कि geometrical meaning of the zeros of the polynomial, ठीक है। देखिए जैसे कुछ यहाँ पे मैं ग्राफ बनाता हूं आपके पास, आप ध्यान पे देखना जरा इनको, इन ग्राफ्स को देखना ध्यान से। देखिए जैसे फर्स्ट ग्राफ मैंने आपके पास बना लिया बेटा, ये देखो ये एक्स एक्सिस है, वाई माइनस एक्स और माइनस वाई। अब ये लाइन यूं ऐसे कट कर रही है इसको, ठीक है, ये एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक। सेकंड ग्राफ देखते हैं, सेकंड ग्राफ हमारे पास क्या है बेटा, ये एक्स एक्सिस है, वाई है, माइनस एक्स एक्सिस और माइनस वाई।
चलो एक ये बना लिया मैंने, ठीक है। इसी तरीके से एक और देख लेते हैं, थर्ड एक और देख लेते हैं बेटा। ये कुछ इस टाइप में मैंने बना दिया, ठीक है। ये अब बहुत ध्यान से देखना, देखिए कैसे हम लोग इसको ग्राफिकली समझेंगे कि नंबर ऑफ जीरोस क्या होंगे किसी भी पॉलिनोमियल के। देखो बेटा, अगर आपको ग्राफिकली किसी भी नंबर किसी भी ग्राफ के निकालने हैं जीरोस, तो आप सिर्फ एक्स एक्सिस पर ध्यान दो कि एक्स एक्सिस को वो जो ग्राफ है जो ग्राफ है वो क्या कर रहा है बेटा, या तो उसको टच करना चाहिए या उसको कट करना चाहिए, ठीक है। तो जैसे अगर मैं फर्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान देता हूं, देखिए मतलब सिर्फ हमको एक्स एक्सिस से है बेटा, वाई से कोई लेना देना नहीं, ठीक है। आप इसको ध्यान से देखो तो ये एक्स एक्सिस को इस पॉइंट पर क्या कर रहा है बेटा, टच कर रहा है या कट कर रहा है, देखो कट कर रहा है। इसका मतलब नंबर ऑफ जीरोज इस ग्राफ के कितने हो गए, वन। कितना हो गया, वन, ठीक है। एक्स एक्सिस को एक पॉइंट पे टच कर रहा है, कट कर रहा है, तो नंबर ऑफ जीरोज क्या हो गए, वन हो गए। ऐसे जरा इस ग्राफ को देखना, वन और ये क्या हो जाएंगे, टू हो जाएंगे, ठीक है। तो कितने के बाद, दो पे, तो जीरोस कितने हो जाएंगे इसके, दो हो जाएंगे, ये चीज, ठीक है। अब इसको देखो बेटा ध्यान से, तो ये कितना हुआ, वन टू और थ्री, तो नंबर ऑफ जीरोस कितने हो गए इसके, थ्री, ठीक है। तो ये बिल्कुल क्लियर है बेटा कि कैसे हम लोग ग्राफ को देख करके और पहचानेंगे कि नंबर ऑफ जीरोस क्या होंगे, ठीक है। अब इसी में कुछ हमारे डिफरेंट केसेस हैं, जरा इसको भी देख लेते हैं बेटा। देखिए पहला केस है हमारे पास, जैसे कि ये एक्स एक्सिस हो गया, वाई हो गया, माइनस एक्सिस और माइनस वाई। अब करना क्या है बेटा कि यहां पर आप एक पैराबोला बना लो जरा, देखो ये, ठीक है, ये एक पैराबोला है। सेकंड केस देख लेते हैं, पहले सभी केस बना लेते हैं एक बार। देखो सेकंड केस क्या है मेरे पास, x axis, y axis, minus x और माइनस वाई, ठीक है, ये चीज। अब सेकंड केस कुछ ऐसा है हमारे पास, बहुत ध्यान से देखेंगे, बहुत ही ध्यान से देखना बेटा, ये कुछ ऐसा है हमारे पास सेकंड केस, ठीक है। एक और बनाते हैं, उसके बाद फिर इसको डिस्कस करेंगे। देखिएगा थर्ड केस देखते हैं एक बार। थर्ड केस कुछ ऐसा बनाया हमने, एक्स एक्सिस है, वाई माइनस एक्स और माइनस वाई। अब थर्ड केस में क्या हो रहा है कि थर्ड केस का जो हमारा पैराबोला है वो कुछ इस शेप में आ रहा है ऐसा, ठीक है, ये चीज। अब बहुत ध्यान से देखना बेटा, देखो अभी मैंने आपके पास डिस्कस किया था, क्या मैंने डिस्कस किया था कि अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है बेटा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है। तो जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है तो इसमें डिग्री टू है, तो डिग्री टू इसका मतलब इसके जीरोज भी कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए।
ठीक है, ये चीज। और इसकी जो शेप थी वो शेप कैसी थी, शेप थी बेटा इसकी पैराबोला शेप थी, अभी मैंने डिस्कस किया था इसको, ठीक है। अब उसी के बेसिस पे इसको जज करेंगे क्या, देखिए जैसे फर्स्ट केस है तो आपने देखा ये शेप कैसा है, पैराबोला है, तो बिल्कुल सही है ना। ये जो ग्राफ है ये किस चीज का है बेटा, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ग्राफ है, ठीक है, वेरी गुड। अब देखो इसके जो पॉइंट है वो दो जगह टच हो रहे हैं एक्स एक्सिस, तो यानी नंबर ऑफ जीरोस कितने हो गए, टू हो गए, और शेप कैसा हो गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो ये तो इसको कर रहा है बेटा, देखो number of zeros two, parabola, ठीक है, सही है। अब इस पे जरा चेक करते हैं, देखो अब आप यहां देखो ये सिंगल पॉइंट पे टच कर रहा है, इसका नंबर ऑफ जीरोस क्या हो गए, वन हो गए। अब कई बार क्या होता है ना कि जैसे हमने देखा कि नंबर ऑफ जीरोस वन हो गए, तो हमने क्या पढ़ रखा कि अगर किसी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में नंबर ऑफ जीरोस वन हो रहे हैं तो वो लीनियर हो जाएगा। नहीं बेटा, आपको ग्राफ पर भी ध्यान देना है, ठीक है। तो ग्राफ कैसा है, पैराबोला ग्राफ है, तो नंबर ऑफ जीरोस क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सिंगल पॉइंट टच कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इस इक्वेशन में जो x की वैल्यू होंगी वो जो भी रही होंगी वो सेम रही होंगी। मेरी बात समझ रहे? यानी जो x की वैल्यू रही होगी वो कैसी रही होगी, वो आपके पास रही होगी रियल एंड इक्वल। मेरी बात बहुत ध्यान से समझिए। देखिए नंबर ऑफ जीरोस तो वो टू ही है, पर जो भी वैल्यू है वो कैसी है, रियल एंड इक्वल है। जैसे सपोज मान लीजिए x की कुछ भी वैल्यू हो सकती है यहाँ पर, जैसे मान लो यहाँ पे x की वैल्यू वन वन हो सकती है, टू टू हो सकती है, थ्री थ्री हो सकती है, जीरो जीरो हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, तो जो भी होगी वो सेम वैल्यू होगी, इसीलिए ये सिंगल पॉइंट पर टच कर रहा। बाकी इसको डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग जब पढ़ेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन, वहां पे पढ़ाऊंगा डिस्क्रिमिनेंट, तो डिस्क्रिमिनेंट में और इसको अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। अब इस पर इस पर देखते हैं बेटा, देखो अब ये जो पैराबोला ना तो ये टच कर रहा है एक्स को, ना ही टच कर रहा है वाई को, तो इस केस में मैं कह सकता हूं कि जो नंबर ऑफ जीरोज होंगे वो कितने हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। अब नंबर ऑफ जीरो जीरो, इसका मतलब ये थोड़ा ना हुआ कि ये पैराबोला जो मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं होगी, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ही फॉर्म है और शेप कैसा है, पैराबोला। बस ये ध्यान रखेंगे कि इस केस में इसके जो जीरोज होते हैं, ठीक है, या जिन जीरोज को आप और किस नाम से जानते हो, रूट्स के नाम से जानते हो, इनके जो रूट्स होते हैं ये कैसे होते हैं बेटा, ये इमेजिनरी होते हैं। कैसे होते हैं, इमेजिनरी होते हैं, या आप कह सकते हो ये रियल नहीं होते, बस ये केस होता है, ठीक है। तो जो भी x की वैल्यू मिलेगी इस इस वाले केस में हमको, वो कैसी होगी, वो रियल नहीं होगी, बस ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये चीज क्लियर है बेटा यहां तक। अच्छा अब देखो जरा, अब एक टॉपिक और हमारा बचा हुआ है इसमें, क्या देखिए टॉपिक हमारे पास के relationship between zeros and coefficient of a polynomial. देखो सिलेबस में जो हमारे पास है बेटा, देखिए लीनियर, आपने क्या क्या पढ़ा, लीनियर, क्वाड्रेटिक पढ़ लिया है, क्यूबिक पढ़ लिया और बाइक्वाड्रेटिक पढ़ लिया, लेकिन जो सिलेबस में आपके आएगा वो आपका सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, क्वाड्रेटिक आएगा। क्यूबिक आपके सिलेबस से हट गया है, ठीक है, रिड्यूस हो गया। तो हमको सिर्फ पढ़ना है क्या बेटा, Qudratic polynomials. बहुत ध्यान से देखेंगे इस चीज को। तो देखिए अगर p of x, polynomial of x, अगर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है a x square plus b x plus c के फॉर्म में दिया गया, ठीक है। कंडीशन आपको अभी भी पता है बेटा क्या होगी कि a is not equal to zero, ठीक। तो मैंने क्या किया, देखिए नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, टू, तो मैंने यहाँ पे लेट कर दिया कि let the ऐसे नहीं, ऐसे कर लेते हैं कि let alpha and beta are the zeros of given polynomial px। ठीक है, आपने क्या किया बेटा, जो x square यानी कि नंबर ऑफ जीरोस कितने रहे होंगे, टू, तो एक को अल्फा लिया और एक को बीटा लिया। अब बहुत ध्यान से समझेंगे केस क्या होता है, केस नंबर वन। ठीक है, बाय रिलेशनशिप बता रहा हूं जीरोस एंड कॉफिशिएंट, तो जीरोस क्या हो गया, अल्फा और बीटा, कॉफिशिएंट क्या है, ए बी और सी। ठीक है, ये चीज। तो पहला आपके पास होता है बेटा क्या, सम ऑफ जीरोस। ठीक है, सम ऑफ जीरोस। तो सम ऑफ जीरोस की जो कंडीशन होती है वो आपके पास होती है माइनस बी बाई ए। क्या होती है, माइनस बी बाई ए। इसी को आप कैसे लिखते हो, इसी को आप ऐसे लिख सकते हो। देखो माइनस बी किसका कॉफिशिएंट है बेटा, एक्स का, तो आप यहां पे लिख सकते हो कि minus minus coefficient of x upon coefficient of a। ठीक है, ऐसे भी इसको लिख सकते थे। ठीक है, ये चीज क्लियर है। आप देखो बेटा बहुत ध्यान से, <coughs> minus b by a, coefficient of x और कॉफिशिएंट ऑफ ए, तो ये तो आपका फर्स्ट केस हो गया। सेकंड केस क्या होगा, सेकंड केस पे ध्यान देना। सेकंड इसमें रूल क्या होता है, सेकंड आपके पास होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। देखिए अगर बात करते हैं प्रोडक्ट की, यानी कि अल्फा इंटू बीटा, तो बेटा ये होता है आपके पास सी बाई ए। ये क्या होता है बेटा, c by a. C by a का मतलब क्या हुआ कि देखिए ये तो हो गया आपका कांस्टेंट टर्म। क्या हो गया ये बेटा, ये ये आपका हो गया कांस्टेंट टर्म। और ए देखिएगा, ए कहां पर है, ए जो है बेटा वो किस कौन सा कॉफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है, है कि नहीं। तो ए को आप कैसे लिख सकते हो, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। ठीक है, ये चीज। तो बेसिकली हमारे पास क्या हुआ बेटा कि देखिए दो रूल होते हैं। पहला कि सम ऑफ जीरो होता है माइनस बी बाई ए। ठीक है, अगर अल्फा और बीटा आपने लिया, इसको आप थोड़ा सा चाहो तो ऐसे भी लिख लो कि alpha plus beta equal to minus b by a. ठीक है, और इसको कैसे लिखेंगे, ये तो लिखा ही है अल्फा इंटू बीटा। ठीक है, अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, सी बाई ए। ठीक, अब देखो बहुत ध्यान से समझना, अगर आपको पॉलिनोमियल फाइंड आउट करना है, ठीक है ना, तो थर्ड देख लेंगे एक बार कि पॉलिनोमियल फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला क्या होता है। देखो अल्फा इंटू बीटा और अल्फा प्लस बीटा आपको गिवन हो तो उस केस में पॉलिनोमियल यानी पी ऑफ एक्स निकालने का जो फॉर्मूला होता है हमारे पास, वो होता है आपके पास P of x equal to ये होता है k bracket x square minus alpha plus beta into x और प्लस अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है क्या कि k x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. यहां पे ध्यान रखना है बेटा क्या कि जो k होता है ये आपका नॉन जीरो कांस्टेंट होता है। क्या होता है? नॉन जीरो कांस्टेंट होता है, ठीक है। ये एक नॉन जीरो कांस्टेंट होता है, ठीक है, ये चीज। तो देखिए इस चैप्टर में क्या था हमारे पास, हमने जाना कि पॉलिनोमियल क्या होता है, पॉलिनोमियल की टाइप क्या होती है, टर्म बेस और डिग्री बेस, कुछ ग्राफिकल मेथड थे वो जाने, जीरोस कैसे निकालते हैं ग्राफिकल मेथड से और नॉर्मल मेथड से, इसके बाद उनमें रिलेशन क्या होता है, ठीक है ना, और पॉलिनोमियल कैसे फॉर्म करते हैं, ये तो ये आपका जितना भी इंट्रोडक्शन था वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो नेक्स्ट लेक्चर हम लोग क्या करेंगे, एनसीईआरटी सॉल्व करेंगे और प्लस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे आप, ठीक है।